Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज का वीडियो है ये यूनिक होने वाला है, आपके बहुत काम का वीडियो है, इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो देखिए आज के इस वीडियो में बेसिकली मैं आपको ये बताऊंगा कि आप वीकलीज में किस तरह से ट्रेड कर सकते हो और जो ट्रेड आपका होगा उसमें आपकी जो प्रॉफिटेबल रेंज है वो मंथली जैसी होगी। मुझसे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि मंथलीज़ के वीडियो मैं लेके आता हूँ तो वीकलीज़ के क्यों नहीं लेके आता, या वीकलीज़ के वीडियो आप लेके आइए, इससे रिलेटेड काफ़ी रिक्वेस्ट आती हैं। तो देखिए वीकलीज़ में नॉर्मली एक ट्रेडर किस तरह से ट्रेड करता है ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, और वहाँ पे उसको क्या नुकसान होता है ये चीज़ भी मैं आपको दिखाऊंगा। और वीकलीज़ में भी अगर आपको ट्रेड करना है तो कैसे आपको हटके सोचना है, आपका एक डिफरेंट माइंडसेट होना चाहिए। और वीकली में आप किस तरह से एक मंथली ट्रेड जैसी प्रॉफिटेबल रेंज, एक वाइड प्रॉफिटेबल रेंज किस तरह से एम कर सकते हो, ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो ये वीडियो है ये बहुत काम का होने वाला है, बहुत कमाल का वीडियो ये होने वाला है। तो इसको पूरे फोकस और अटेंशन के साथ आप देखिए, आपको आज नया कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक Option Sailor के ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, लिंक पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए अब मैं आपको स्क्रीन के ऊपर लेकर चलता हूँ और बताता हूँ कि ये स्ट्रेटजी क्या है। बेसिकली ये जो स्ट्रेटजी है ये एक modified strangle है। तो वीकलीज में अगर आप इसको ट्रेड करना है तो किस तरह से आपको ट्रेड करना है ये मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए स्क्रीन के ऊपर चलते हैं। तो देखिए ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूँ और यहाँ पे अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपको इसको ट्रेड करना है। अब देखिए नॉर्मली लोग क्या करते हैं, मान लीजिए किसी को एक स्ट्रैंगल को ट्रेड करना है, आ, कोई भी ट्रेडर है, स्ट्रैंगल है सबसे ईजी टू अंडरस्टैंड स्ट्रेटजी है। होता क्या है, एक आउट द मनी का कॉल ऑप्शन सेल कर रहा हूँ, आउट द मनी का पुट ऑप्शन सेल कर रहा हूँ और ये एक स्ट्रैंगल बन गई। जो नए ट्रेडर होते हैं वो इस तरह की स्ट्रेटजीज को ट्रेड कर लेते हैं उसके रिस्क को समझे बिना, और उससे भी बड़ी गलती ये करते हैं कि वो वीकलीज में ट्रेड कर लेते हैं जहाँ पे जो रेंज है वो काफ़ी नैरो मिलती है। तो यहाँ पे अब मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आपको ये ट्रेड करना है, ठीक है। तो ये जो है ये स्ट्रेटजी ये एक modified strangle है, तो किस तरह से आपको ट्रेड करनी है ये मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए दो नवंबर की जो सीरीज़ है वो मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है 19,500 पे। तो आपको करना क्या है यहाँ पे, नॉर्मली ऐसे नहीं करना है कि आप आउट द मनी का एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया, आउट द मनी का एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया। ऐसे एक आ, कोई भी एक नया ट्रेडर होता है वो एक स्ट्रैंगल को ट्रेड करेगा तो इसी तरह से करेगा, लेकिन आपको थोड़ा सा डिफरेंट वे में ये करना है। तो आपको करना क्या है, 19,500 जो एट द मनी का लेवल है इससे आप 100 पॉइंट नीचे जाइए, 19,400 है, यहाँ का एक पुट ऑप्शन आप बाई कर लीजिए।
नाइनटीन फोर हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन आपने बाय कर लिया है और इससे 100 पॉइंट और नीचे जाइए और नाइनटीन थ्री हंड्रेड का पुट ऑप्शन है, इसका एक लोट आप सेल कर दीजिए। तो ये मैंने एक बियर put spread को यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया है। नाइनटीन फोर हंड्रेड का पुट ऑप्शन है ये मैंने बाई किया है और नाइनटीन थ्री हंड्रेड का पुट ऑप्शन है ये मैंने सेल किया है। यहाँ पे मेरा जो लॉस हो सकता है मुझे वो इलेवन हंड्रेड रुपीज़ का है और जो प्रॉफिट है वो थर्टी एट हंड्रेड रुपीज़ का है, ठीक है। तो ये मैंने एक बियर put spread को यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया है। सिमिलरली आपको क्या करना है, जो नाइनटीन फाइव हंड्रेड जो एट द मनी का लेवल है उससे वन हंड्रेड पॉइंट आप ऊपर आइए और नाइनटीन सिक्स हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन बाई कर लीजिए। एक लोट आपने बाई कर लिया है और इससे आप 100 पॉइंट ऊपर आके और नाइनटीन सेवन हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है ये आप सेल कर दीजिए, ठीक है। तो ये आपने यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया है एक कॉम्बिनेशन को बियर put spread और bull call spread का। ये वाला जो पोर्शन है ये है बियर put spread और ये वाला जो पोर्शन है ये है bull call spread. आपने क्या किया है, नाइनटीन फोर हंड्रेड का पुट ऑप्शन बाय करके और नाइनटीन थ्री हंड्रेड का पुट ऑप्शन है वो सेल कर दिया है। यहाँ पे आपने देखिए नाइनटीन फोर हंड्रेड का पुट ऑप्शन जो बाई किया है उसके लिए सेवेंटी सेवन रुपीज़ मार्केट को पे किए हैं और नाइनटीन थ्री हंड्रेड का जो पुट ऑप्शन है इसको सेल करके आपने मार्केट से फिफ्टी फोर रुपीज़ वापस ले लिए हैं। तो सेवेंटी सेवन आपने मार्केट को दिए, फिफ्टी फोर आपने मार्केट से वापस ले लिए, तो आपका नेट डेबिट कितना हो गया, ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का। आ, जी हाँ, ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का। उसी तरह से जो कॉल वाला पोर्शन है, बुल कॉल वाला पोर्शन है, इसमें आप देखिए आपने नाइनटीन सिक्स हंड्रेड का कॉल ऑप्शन है ये बाई किया है, इसको बाई करने के लिए आपने मार्केट को वन थर्टी सिक्स रुपीज़ पे किए हैं और उससे ऊपर जाके नाइनटीन सेवन हंड्रेड का कॉल ऑप्शन आपने सेल किया है नाइन्टी रुपीज़ में, तो आपने नाइन्टी रुपीज़ मार्केट से वापस ले लिया। तो वन थर्टी सिक्स आपने मार्केट को दिए और नाइन्टी रुपीज़ आपने मार्केट से वापस ले लिए, तो आपका नेट डेबिट कितना हो गया, फोर्टी सिक्स रुपीज़ का। तो फोर्टी सिक्स रुपीज़ का आपका नेट डेबिट है इस bull call spread में और ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का आपका जो डेबिट है वो हो गया है एक बियर put spread में। तो इस तरह से आपका जो नेट लॉस है वो यहाँ पे जो नेट डेबिट आपने पे किया है वो है, तो आपका मैक्सिमम लॉस इस ट्रेड में कितना है, thirty four thirty four hundred rupees का जो आपका जो लॉस है ये मैक्सिमम लॉस है और मैक्सिमम प्रॉफिट है ये यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का है। तो ये आपने एक ट्रेड यहाँ पे ले लिया है जिसमें आपने एक कॉम्बिनेशन लगाया है जो बियर put spread और bull call spread. अब आपको क्या करना है, जो आपका मैक्सिमम लॉस है that is thirty four hundred rupees, इसको आपको टू से डिवाइड कर लेना है और उसके बाद आपको एक उतने का पुट ऑप्शन सेल करना है और उतने का ही एक कॉल ऑप्शन सेल करना है, ठीक है। तो थर्टी फोर हंड्रेड that means अगर मैं तीस तीस रुपये का कॉल और पुट सेल करता हूँ तो ऑलमोस्ट ये जो है ये रिकवर हो जाएगा। तो चलिए मैं ऑप्शन चेन को ओपन कर लेता हूँ। नीचे आप देखिए कहाँ पे ट्रेड कर रहा है थर्टी रुपीज़ के आसपास। नाइनटीन टू हंड्रेड का जो पुट ऑप्शन है ये इसका डेल्टा सेवनटीन है और ये ट्रेड कर रहा है थर्टी सेवन रुपीज़ पे, तो इसका एक लोट मैं सेल कर देता हूँ।
इसी तरह से ऊपर मैं आके देखता हूँ तीस रुपये के आसपास का प्रीमियम कहाँ पे है, थर्टी वन रुपीज़ का है नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे। चलिए इसका भी एक लोट मैं सेल कर देता हूँ। तो अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। यहाँ पे अब आप देखिए मैंने क्या किया है, मैंने एक bear put spread, then उसके बाद एक bull call spread, इन दोनों को कंबाइन करके मैंने ट्रेड किया। और जो मेरा मैक्सिमम लॉस था, ये जो पोर्शन है, ये जो ऊपर के जो चार लेग आपको दिख रहे हैं, इसके बाद जो मेरा मैक्सिमम लॉस था उसको आपको टू से डिवाइड कर देना है। जब आप उसको टू से डिवाइड करोगे तो जो प्रीमियम आता है उतने का आपको एक कॉल ऑप्शन सेल करना है और उतने का ही आपको एक पुट ऑप्शन सेल करना है, ठीक है। और उसके बाद आपका ये पे ऑफ चार्ट बनता है। अब यहाँ पे आप देखिए आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट है ये कितना है, पाँच हज़ार रुपये का। आपको पाँच हज़ार रुपये का यहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है। और आपकी प्रॉफिटेबल विंडो कितनी है, ब्रेक इवन्स आपके कितने हैं, नाइनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड से लेके और ट्वेंटी थाउजेंड तक, नौ सौ पॉइंट की आपको प्रॉफिटेबल रेंज मिलती है यहाँ पे। और आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितनी है, seventy seven percent, almost eighty percent आप मान के चलिए एटी परसेंट आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है। मैक्सिमम जो आपका प्रॉफिट है वो पाँच हज़ार रुपये का है और आपके ब्रेक इवन्स कितने हैं, नाइनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड नीचे की तरफ और ट्वेंटी थाउजेंड ऊपर की तरफ। दैट मीन्स आपकी जो प्रॉफिटेबल विंडो है वो नाइन हंड्रेड पॉइंट्स की है। और सबसे बड़ी बात जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ वो ये कि ये कोई मंथली ट्रेड नहीं है। जो चीज़ मैंने आपको बताई है, अगर आप यही चीज़ मंथलीज में ट्रेड करते हो तो आपकी प्रॉफिटेबल विंडो क्या होगी वो आप ये, आप ये मानिए आपके लिए एक होमवर्क है, ये आप मंथलीज में खुद करके देखिए। मंथलीज में मैं ये इसलिए आपको नहीं करके दिखा रहा हूँ क्योंकि मुझसे जो सवाल पूछे जाते थे वो ज़्यादातर वीकली से रिलेटेड थे कि वीकली में किस तरह से ट्रेड करें। तो वीकली में अगर आप एक नॉर्मल स्ट्रैंगल को ट्रेड करते हो, क्योंकि कोई भी नया ट्रेडर होगा वो किस तरह से ट्रेड करेगा, वो आएगा और मार्केट में एक आउट द मनी का कॉल ऑप्शन सेल करेगा, आउट द मनी का पुट ऑप्शन सेल करेगा। यहाँ वो सबसे बड़ी गलती करता है क्योंकि दिक्कत वहाँ पे क्या होती है, देखिए यहाँ पे मेरे जो ब्रेक इवन्स है वो कहाँ पे हैं, नाइनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड नीचे की तरफ है, ट्वेंटी थाउजेंड ऊपर की तरफ है। अगर यही आप एक स्ट्रैंगल को ट्रेड करते हो, पहली बात तो ये कि आपको वीकली में अगर आप स्ट्रैंगल को सेल करते हो और आपको सही प्रीमियम, एक कंसिडरेबल प्रीमियम आपको चाहिए, तो आपको करंट मार्केट के बहुत पास में आना पड़ेगा। और अगर आप रेंज वाइड रखना चाहते हो तो फिर आपको प्रॉफिट पे सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए आप वीकलीज में ट्रेड करते हो और जो ये वाला जो अपना ट्रेड है इसी के ब्रेक इवन आप रखते हो, नाइनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का आप एक पुट ऑप्शन सेल करते हो, ट्वेंटी थाउजेंड का आप एक कॉल ऑप्शन सेल करते हो, तो मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह का इफेक्ट आता है। तो यहाँ पे जो एक्सपायरी है वो मैं सेम रख रहा हूँ, सेकेंड नवंबर। यहाँ पे अगर मैं नाइनटीन, नाइनटीन वन हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन है वो सेल कर देता हूँ और ट्वेंटी थाउजेंड का मैं एक कॉल ऑप्शन सेल कर देता हूँ। जो यहाँ पे जो ब्रेक इवन है, सेम स्ट्राइक प्राइस मैंने यहाँ पे आपको सेल करके दिखाई है। अगर ये मैं करता हूँ तो आप देखिए ये मेरा ट्रेड बनता है। यहाँ पे मेरी जो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो तो 80% है, दैट इज़ डिसेंट। लेकिन आप ये देखिए मेरा जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो यहाँ पे सिर्फ 2300 रुपीज़ का है। मैक्सिमम प्रॉफिट है वो 2300 रुपीज़ का है और जो ब्रेक इवन है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, ऊपर, ऊपर की तरफ है ये 20,000 और नीचे की तरफ 19,100 जो उसके आसपास जो मैंने आपको बताया था। To be precise it is 19,054, ठीक है। तो रेंज है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है और आपकी जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो 2300 रुपीज़ का है। तो वीकलीज में जब आप इसको ट्रेड कर रहे हो तो यहाँ पे आपको ये प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट मिली है 81 और मैक्सिमम प्रॉफिट है 2300 का है। तो रेंज तो आपने अच्छी खासी ले ली, जो मैंने आपको दिखाया है उतनी ही रेंज आपने यहाँ पे ले ली, इवन 100 पॉइंट ज़्यादा की आपने रेंज ली है। लेकिन ये जो रेंज आपने ली है इसकी कीमत आपने क्या चुकाई है, आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो सिर्फ 2300 रुपीज़ का है, ठीक है। जबकि यहाँ पे आप देखिए वीकलीज में मैं ट्रेड कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरा जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो 5000 रुपये का है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ट्रेड करना है। ये ज-, मैंने ज-, जिस तरह से आपको बताया है उसमें रेंज भी आपको सेम मिली है और प्रॉफिट है वो आपको 5000 का हो रहा है मैक्सिमम। जबकि यहाँ पे अगर आप प्लेन जिस तरह से, अ, लोग ट्रेड करते हैं उस वे में आप ट्रेड करते हो तो आपको रेंज तो मिल गई, लेकिन मैक्सिमम प्रॉफिट है ये यहाँ पे सिर्फ 2300 रुपीज़ का है। अब देखिए यहाँ पे कैच क्या है, जो ये 5000 का प्रॉफिट है ये पूरा मुझे नहीं चाहिए। देखिए दिक्कत एक और यहाँ पे आती है, अ, इस ट्रेड में आप देखिए अगर आपको 2300 रुपीज़ का प्रॉफिट चाहिए जो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है, ये अगर आपको चाहिए तो ये प्रॉफिट आपको कब होगा, सेकेंड नवंबर को। दैट मीन्स आपको एक्सपायरी डे तक इस ट्रेड में रुकना पड़ेगा इस तरह का प्रॉफिट लेने के लिए, ठीक है। लेकिन ये जो ट्रेड है जिसमें मेरा, अ, जो प्रॉफिट है मैक्सिमम प्रॉफिट 5000 रुपये का है, मैं यहाँ पे सेकेंड नवंबर तक नहीं रुकूंगा। जब इस प्रॉफिट का 50% हो जाएगा दैट इज़ 2500 रुपीज़, 2500 रुपीज़ का प्रॉफिट जब भी मुझे होगा दो ढाई हज़ार रुपये का, उस टाइम पे मैं वो प्रॉफिट लेके निकल जाऊंगा। तो ये जो 5000 का प्रॉफिट आपको यहाँ पे दिख रहा है ये आपको सेकेंड नवंबर को होगा, और यहाँ पे इस ट्रेड में आपको ये जो मैक्सिमम प्रॉफिट दिख रहा है 2300 रुपीज़ का, ये भी सेकेंड नवंबर को होगा। तो यहाँ पे अगर आप सेकेंड नवंबर तक रुकते हो तो आपको 2300 का प्रॉफिट हो रहा है, और यहाँ पे अगर आप सेकेंड नवंबर तक रुकते हो तो 5000 का प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन मुझे 5000 का प्रॉफिट नहीं चाहिए, इसका 50% या दो से ढाई हज़ार रुपये का प्रॉफिट जब होगा तो मैं लेके निकल जाऊंगा। तो अच्छी बात यह है कि इस ट्रेड में जो एक नॉर्मल बिगनर ट्रेडर लेगा, इस ट्रेड में जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो मैक्सिमम प्रॉफिट मुझे यहाँ पे कुछ दिनों में हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट है उसका 50% ही इसके इक्वल हो रहा है।
ठीक है, और मैं फुल प्रॉफिट के लिए नहीं बैठ रहा हूँ। तो इस वजह से इस तरह से आपको ट्रेड करना चाहिए। जो एक नॉर्मल कोई भी स्ट्रेटजी है उसको आप सीधा, ये नहीं है कि आपने सुनी और उसको मार्केट में जाके ट्रेड कर दिया, ये सही अप्रोच नहीं है। इस तरह से आप देखिए, मैंने ये जो डिफरेंस है ये इसीलिए दिखाया है क्योंकि एक बहुत लॉन्ग पेंडिंग क्वेश्चन था कि वीकलीज में आप ट्रेड करके दिखाए, जो option selling हम वीकलीज में किस तरह से कर सकते हैं वो बताइए। तो बेसिकली इन दो चीज़ों को कंपेयर करके दिखाने का मेरा मकसद यही है कि आपको सिंपल जिस तरह से एक नॉर्मल बंदा ट्रेड करता है उस तरह से आपको ट्रेड नहीं करना है। थोड़ा सा अपने माइंडसेट को डिफरेंट रखिए कि अगर आप एक स्ट्रैंगल को ट्रेड कर रहे हो, एक आउट द मनी का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया, आउट द मनी का पुट ऑप्शन सेल कर दिया, तो आप ये देखिए कि आ, मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है और उसके बदले मुझे रेंज क्या मिल रही है। आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है वो वीकली में ज़्यादा हो सकता है, लेकिन आपकी रेंज है वो नैरो हो जाएगी। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है अब, और यहाँ पे है पाँच हज़ार रुपये का। तो ये जो पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे है वो आप यहाँ पे भी कर सकते हो, लेकिन उसकी कॉस्ट क्या होगी कि आपकी जो रेंज है ये फिर इतनी नहीं होगी, इस पे आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको ट्रेड करना है। ये स्ट्रेटजी मैंने आपको बताई है, इसमें मैंने किया क्या है, मैंने कंबाइन कर दिया है एक bull call spread और एक bear put spread को, और जो उनका मैक्सिमम लॉस था उसको मैंने टू से डिवाइड किया और उतने का मैंने एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया, एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया। अब ये जो ट्रेड मैं आपको बता रहा हूँ ये सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ये मैं आपको रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि आप कल जाके मार्केट में ट्रेड करना स्टार्ट कर दो। मैं खुद पर्सनली जो option selling है वो वीकलीज में करना पसंद नहीं करता हूँ, मैं मंथलीज में करता हूँ। सेम चीज़ है, ये मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप मंथलीज में कीजिए, क्योंकि मंथलीज में जब आप करोगे, अगर आपको वीकली जो वीक है, वीकली सीरीज़ है, उसमें अगर आपको 900 पॉइंट की रेंज मिल रही है तो मंथलीज में जब आप करोगे तो काफ़ी डिसेंट रेंज आपको मिलेगी। तो ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया है कि वीकलीज में भी अगर आप ट्रेड करो, जो क्योंकि उससे रिलेटेड काफ़ी सवाल आ रहे थे, तो इस वजह से समझाने के लिए मैंने आपको ये बताया है कि वीकलीज में भी अगर आप ट्रेड करो तो 100 100 200 200 पॉइंट के लिए भी आप देखिए कि मेरी रेंज एक्सटेंड हो सकती है क्या। 100-200 पॉइंट कम नहीं होते हैं। मतलब हमेशा आप मार्केट के साथ एक बार्गेन करने की कोशिश कीजिए, जो मार्केट आपको दे रहा है उसी पे आप सेटल मत कीजिए, थोड़ा सा और एडिशनल कुछ मिले तो उसको लेने की कोशिश कीजिए। और वो आपको किस तरह से मिलेगा, जिस तरह से नॉर्मल लोग ट्रेड कर रहे हैं, अगर आप भी उसी वे में करोगे तो फिर वो आपको नहीं मिलेगा। आप अपने परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगाइए कि किस तरह से मुझे थोड़ा सा एडिशनल कुछ मिल सकता है, थोड़ी स्पेस और किस तरह से मिल सकती है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको समझाने के लिए बताई है, ये मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको ट्राई भी करना है तो मैं आपको बोलूँगा कि मंथलीज में आप कीजिए, वहाँ पे आपकी जो रेंज है वो डिसेंट होगी। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.